Hi.
Hi. Fifth Indian world film festival का तहे दिल से मैं शुक्रिया अदा करता हूं कि उन्होंने हमारी शॉर्ट मूवी MAUSAMI KA JUICE अपने प्रेस्टिजियस फेस्टिवल में शामिल किया हमें। तो नॉमिनेशन दिया, ये मेरा डेब्यू तो नहीं था लेकिन सेकंड ये मेरी अटैम्प्ट थी जो हमने कोरोना पीरियड में ये बनाया। तो इसमें ये पूरी हमारी कास्ट, क्रू, इन सब का मैं धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने हमारा ये जो हिस्सा बने, हमें कोऑपरेट किया, पूरी तरह से सहयोग दिया। और एक ऐसे टाइम में जब सभी अपने अपने घरों में धुपके हुए थे और बाहर जाने से कतराते थे, हमने भी ऐसा वो जो प्रोटोकॉल थे उसका पूरा रूल्स एंड रेगुलेशंस का पालन किया, लेकिन हमने अपने टैलेंट को मरने नहीं दिया और किसी ना किसी तरीके से उसे उभारने की कोशिश की। तो मेरे साथ हमारे साथी सारे तो नहीं हैं इस वक्त अवेलेबल, लेकिन जितने भी हैं ये हमारे मेन जो उसमें पार्ट प्ले कर रहे थे, ये ऋषभ मनहास, जिन्होंने मन्नू का करैक्टर किया था, तो ये हमारे साथ हैं। उसके साथ इनकी जो इनके साथ जिनका प्यार था वो सुहानी राठौर जी हैं। मैं खुद हूँ रजनीश गुप्ता, मैंने इसे डायरेक्ट किया, कंसेप्ट मैंने लाया था। तो देखते हैं कि जो ऑडियंस है उसको कैसा लगता है, जो दर्शक हैं उसे उन्हें वो किस तरीके से इस मूवी को लेते हैं। हमारे साथ जीतेश्वर जी हैं जिन्होंने इसमें एक सॉन्ग था उसका ये हिस्सा बने थे। तो मैं इनका सभी का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि इन्होंने हमारी मूवी का ये हिस्सा बने, हमें पूरी तरह से कोऑपरेट किया। तो सबसे पहले मैं ऋषभ जी को कहना चाहूँगा कि वो अपना एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर करें कि उन्हें रंगोली प्रोडक्शंस का हिस्सा बनने के लिए या फिर हम MAUSAMI KA JUICE का जो वो हिस्सा बने और मेन पार्ट, इंटीग्रल पार्ट जिसे बोल सकते हैं, हिस्सा बने, तो उनको कैसा लगा और उन्होंने जो अपना एक बिहारी जो करैक्टर निभाया इसमें, तो उसको करने में उन्होंने इसके लिए कैसे प्रिपरेशन की और उनको क्या-क्या इसमें दिक्कतें भी आई, तो वो उनका।
तो मैं thank you, thank you so much sir कि आपने मुझे इस लायक समझा, इस करेक्टर के लायक समझा। जब सबसे पहले मुझे सर ने कहा कि आ, मैं एक MAUSAMI KA JUICE एक शॉर्ट मूवी लिख रहा हूँ, सो आप मेन एक्टर आप मेरे हैं। तो आ, उन्होंने मुझे कुछ डायलॉग बिहारी के टोन में समझाए कि तूने ऐसे बोलना है। तो सर ने बहुत काम किया लैंग्वेज पे, हमारी बॉडी लैंग्वेज पे, हर एक चीज़ पे। तो सब, सबसे सर ने मुझे सबसे पहले बताया कि ऐसे ऐसे करना है। तो मैंने सोचा कि सर बिहारी का करेक्टर करना है तो कैसा लगेगा। तो अब वो करेक्टर में घुसने के लिए मुझे बिहारी पढ़ना पड़ेगा, बिहारी लोगों को ऑब्जर्व करना पड़ेगा। मैंने किया, मैंने रात दिन, मतलब रात दिन मैंने एक कर दी कि नहीं मैं करूँगा करूँगा। मैं उस लैंग्वेज में अपने फैमिली से भी बात करता था, का का चाहिए, हमका का पता। मतलब मेरे फैमिली वाले बोलते थे कि हमारा बच्चा नहीं है तो किसी बिहारी का बच्चा है। तो सोच लीजिए कि सर ने हम पे कितनी मेहनत की है और बाखूबी से हमने वो करेक्टर को निभाया है। And thank you, thank you so much sir, ये आप ही की वजह से ऐसा मतलब मैंने मैं कर पाया, जो सबसे पहला रोल जो मैंने बिहारी करेक्टर मैंने निभाया अच्छे से।
तो देखिए, हम बेसिकली जम्मू कश्मीर यूटी को बिलोंग करते हैं, तो उसमें भी हमारा जो एरिया है वो जम्मू है। तो बिहारी करैक्टर्स हमने देखे हैं अपने जम्मू में, बहुत सारे आते हैं और हम उनसे इतना कुछ सीखने का प्रयास करते हैं, उनके अंदर बहुत टैलेंट है उनके अंदर। तो ये जो कंसेप्ट आया मेरे दिमाग में, हमारे घर के ना थोड़ी आगे एक जूस की, MAUSAMI KA JUICE की रेहड़ी लगाता था एक लड़का। तो जब भी मैं बच्चों को या कभी जूस पिलाने वहाँ ले जाता तो वो अपनी मस्ती में ना कुछ गुनगुना रहा होता था। तो एक दिन मैंने ऐसे ही उसे ऑब्जर्व किया कि ये क्या गाता है। मैंने कहा ये क्या गाते हो? कहता मैं अपनी लोकल लैंग्वेज में ना ये गीत गाता हूँ। तो मैंने कहा अच्छा। तो मुझे लगा कि वो कहीं ना कहीं उसके अंदर हीरो बनने की वो कुछ है अंदर उसमें टैलेंट, या उसकी लालसा रह गई है तो उसे ये काम करने पर मजबूर होना पड़ा। और कहाँ से कितने सौ किलोमीटर से दूर वो जम्मू में आया वो जूस की रेहड़ी के लिए। तो मैंने उसे काफ़ी बार ऑब्जर्व किया, तो मेरे दिमाग में जैसे जो गाड़ी वाले जाते थे, गाड़ी रोक के उससे जूस पीते थे, तो एक बार ना मैंने उसे एक कंसेप्ट मेरे दिमाग में आया कि ये बड़ी बड़ी गाड़ी वाले यहाँ से एक जूस की के लिए रुक रहे हैं, क्या वो सारे ही इसको अच्छे तरीके से डील करते होंगे? कहीं ना कहीं वो कुछ कह देते हैं नमक कम है तेरा, कभी कुछ कह देते हैं, कुछ बुरी बात भी कह सकते हैं, तो इसको कैसा फील होता होगा, कैसा इसके दिमाग में आता होगा। तो मैंने मैंने सोचा क्यों ना मैं इसको डेवलप करके कुछ लिखूं। तो ये मेरे दिमाग में एक आया, उसका अहम दिखाया मैंने। अहम इस सेंस में कि जो उसके जूस का वो उसकी प्राइस बनती है, वो उसको कैसे रियलाइज होता है कि भाई मेरी भी कोई सोसाइटी में से है और मैं भी अपने अधिकारों के लिए लड़ सकता हूं, और अगर मेरा एक्सप्लॉइटेशन हो रहा है तो मैं उसका विरोध कैसे करूंगा। उसने झगड़ा नहीं किया उस बंदे से जो डायरेक्टर उसको झांसा देखता है कि मैं तेरे को फिल्म में रोल दिलवाऊंगा या ये करूंगा वो करूंगा, एंड में उसी का गाना लेके वो उसको धोखा देता है। तो उसने उसका जो रिटेलिएशन दिखाया मैंने। तो इससे पहले कि मैं अपनी आगे की कुछ कहानी बताऊं, इस मैं चाहूँगा कि जो हमारी फीमेल आर्टिस्ट थी इस शॉर्ट मूवी की, सुहानी राठौड़, उनकी एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सुहानी प्लीज़।
हम्म, वैसे सबसे पहले तो मैं thank you बोलूँगी सर को कि उन्होंने मुझे इसमें मौका दिया। मुझे तो कोई आइडिया नहीं था कि मुझे बिहारी मूवी में रोल मिलेगा करने के लिए, वो भी मेन लीड रोल। और जब मैं बिहारी लैंग्वेज बोलना स्टार्ट किया था मुझे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही थी, क्योंकि मैंने लाइफ में कभी भी बिहारी लैंग्वेज नहीं बोली। बट सर ने बहुत वर्क किया उसके ऊपर, काफ़ी उसमें हम काफ़ी प्रैक्टिस करते थे, या स्पेशली ऋषभ के साथ हम काफ़ी ज़्यादा आपस में एक साथ प्रैक्टिस करते थे, बोलना बिहारी लैंग्वेज। वहाँ के जितने <laughs> झगड़े तो होते ही थे, वर्कशॉप होती थी, काफ़ी प्रैक्टिस करना, मस्ती करना।
झगड़े भी बड़े हुए आप लोग। तो ये मैं ये इसमें ऐड करना चाहूंगा, ये पूरी तरह से बिहारी लैंग्वेज नहीं कह सकता, इसमें भोजपुरी का भी मिश्रण था।
बिल्कुल, तो हम वहाँ पे काफ़ी मस्ती करते थे, खाना पीना, एंजॉय करना, प्रैक्टिस करना काफ़ी। और जब हम जब भी आपस में बिहारी बोलते थे तो जो आसपास के होते थे वो हमें देखते थे, नोटिस करते थे कि भाई बिहारी लैंग्वेज क्यों बोल रहे हैं, जबकि ये था कि भाई हम मूवी कर रहे थे, क्योंकि सस्पेंस था, किसी को नहीं पता था कि हम क्या कर रहे हैं।
तो मैं ये कहना चाहता हूँ, गर्मियों के दिन थे, हमारी जो रंगोली प्रोडक्शंस की जो मेन कर्ता धर्ता है वो ललिता तपस्वी मैम है, जम्मू के मान्य हुए वो आर्टिस्ट हैं, स्टेज के उन्होंने मूवीज़ भी की हैं, बहुत कुछ किया है। जितेश्वर जी जो उसके सॉन्ग का एक हिस्सा बने थे, ये जम्मू के बहुत अच्छे डांसर हैं, आर्टिस्ट भी बहुत अच्छे हैं, तो ये अपना एक्सपीरियंस शेयर करेंगे।
अ, नमस्कार सबको। मुझे रंगोली प्रोडक्शन के साथ काम करके सबसे पहले बहुत अच्छा लगा। अ, जब हमें पता चला कि बिहारी सॉन्ग करना है, लिट्टी चोखा करके सॉन्ग था, तो हमारे एक सीनियर आर्टिस्ट थे जो कि मेरे गुरुजी भी हैं करके, उनका नाम है श्री सन्नी मुजू जी। तो उन्होंने मुझे गाइड किया कि जितेश ऐसे करना है। फिर हमारी पूरी टीम ने उसको मिलके रिहर्स किया, पूरा कोरियोग्राफी उसका उन्होंने बनाया। Then उसके बाद हम मूव ऑन हुए और वो सॉन्ग बहुत ही अच्छा गया। फिर उसके बाद हमारे ये रजनीश सर हैं, इनके साथ भी काम करके बहुत ही अच्छा लगा। फर्स्ट एक्सपीरियंस था बिहारी का।
हाँ, तो हमारे साथ ये पवन वर्मा जी भी जुड़े हैं, इन्होंने भी इस मूवी में बहुत अच्छा एक रोल किया। तो मैं इनके बारे में बता दूं, ये भी जम्मू कश्मीर के एक बहुत एक्सपीरियंस्ड, बहुत अच्छे टैलेंटेड आर्टिस्ट हैं। तो इन्होंने भी जो रोल किया एक एक लड़के का जो कि बेकरी की एक रेडी लगाता है सड़क के किनारे, तो ये अपने एक्सपीरियंस शेयर करते हैं कि इनको कैसा लगा मूवी में काम करते हुए।
जैसा कि आप जानते हैं कि कोरोना काल में तो सब कुछ बंद ही था, हम काम कर रहे थे लेकिन वर्चुअल काम हो रहा था। लेकिन जैसे मुझे रजनीश सर ने कहा कि एक मूवी का इन्होंने प्लान किया है और एक रोल है, था रोल छोटा सा लेकिन काफ़ी चैलेंजिंग था क्योंकि उसमें थोड़ा बिहारी टच देना था और एक बेकरी वाले का रोल था। तो मैंने फ़ौरन हाँ की क्योंकि कोरोना काल के दौरान एक एज ए आर्टिस्ट अंदर से होता है कि हम कुछ ना कुछ करें और कोरोना के दौरान तो कुछ हो नहीं रहा था, इसलिए मैंने फ़ौरन हाँ कर दी और हम मैंने ये रोल किया। वो बिहार बिहारी एक लड़के का, बेकरी वाले का रोल करने की कोशिश की मैंने। बाकी आप बताएंगे कि कैसा लगा इस मूवी में, तो क्योंकि एज ए आर्टिस्ट हमें अंदर ये रहता है कि हम कुछ ना कुछ करते रहे, मतलब कि ऐसे बेकार नहीं बैठे। तो as a artist, as a मतलब कि थिएटर आर्टिस्ट मैं अपना जितना भी मेरे से हो सका और मैंने पूरा हंड्रेड परसेंट देने की कोशिश की। बाकी आप बताएंगे कि मूवी कैसी रही और आप अपना प्यार दीजिए मूवी को। बाकी सर का।
हाँ, तो वो मैं ये भी शेयर करना चाहूँगा कि इसमें मैंने जो एरिया वो जो कंसीव किया था वो जम्मू नहीं था, वो मुंबई का धारावी था।
इलाका था। तो मैं कहीं ना कहीं हम डर रहे थे कि कहीं कोई ऐसी चीज़ पकड़ में ना आ जाए कि हमारा लगे कि ये धारावी नहीं है, जम्मू है। तो हमने बहुत सारे शॉट्स क्लोज़अप में भी लेने की कोशिश की। तो अब देखिए क्या रिजल्ट निकलता है और आप सभी इस मूवी को किस तरह से लेते हैं।